इस वीडियो में मैं आपको डिवाइड और मिजर कमांड के बार में बताऊंगा तो सबसे पहले हम दो लाइन डो करते हैं इक्वल डिस्टेंस की एल एंटर एल एंटर और यहां से हम डाइनमेक इंपूट ओन कर लेंगे और आप यहां से और्थो भी ओन कर लें तो हम यहां पर हंडर डिस्टेंस की दो लाइन डो करेंगे हंडर एंटर और कमांड से बार रहेंगे और इसको हम एक और लाइन डो करते हैं इसके निच्छे हंडर तो आप यहां पर देख रहे हैं दो लाइन हमने यहां पर ड्रो कर आप हम यहां पर सबसे पहले, divide command का यूज़ करेंगे, तो आप command line में आप यहां से भी select कर सकते हैं और यहां पर जाकर आप div type करेंगे और enter करते हैं, अब आपको जो भी object entity उसको divide करना है, उसको select करेंगे, और enter करेंगे, div enter, और यहां पर आप देखने जैसे आप click करते हैं, तो आप यहां पर कितने भागों में divide करना चाहते हैं, तो मैं आप 10 select करता हूँ, तो देखे line 10 भागों में divide हो चुकी है, points आपको दिखाई नहीं दे रहे, तो pt आप type करिए, और यहां से इस्टे के point आप select करेंगे, तो देखे 10 10 भागों में divide हो चुकी है line, equal 10 parts में, command के बार में बताता हूँ, आप यहां पर me type करिए, me जैसे ही आप यहां पर type करेंगे, तो measure command आप देख रहे हैं, start हो चुके, तो यहां पर मैं इस पर click करता हूँ, और अब आपको measure में, जो यह segment है, इसकी first segment की length, यहां पर आपको select करनी है, तो जैसे मैं यहां से select करता हू इसे, आप यहां पर numerical value डाल की भी इसको select कर सकता है, जैसे मैं यहां पर cursor से select करता हूँ, first point में यहां पर select किया, और second point में यहां पर अपने left mouse click करता हूँ, तो देखे है, तो जितने भी मैंने point यहां पर distance select की थी, तो उसी distance में यह पूरी line divide हो जाएगी, तो आपको first distance select करन और यहां पर divide command में आपको जो line थी, वो जितने भी आप parts में apply करेंगे, जैसे मैं यहां पर 12 डालता हूँ, तो 12 equal parts में divide हो जाएगी, लेकिन measure command में आपको first segment की length, जितनी भी आप यहां पर डालेंगे, तो उसी length के coding, पूरी line divide होगी, जैसे मैं यहां पर एक बार और आपको बसाता हूँ, मैं यहां पर 200 के line draw करता हूँ, तो यहां पर measure command को use करूँगा, यहां पर click करता हूँ, तो देखे, यहां पर हमें first segment select करना है, तो मैं उसको distance यहां पर डालता हूँ, 30, enter, तो देखे, यहां पर 30 distance पर यह divide हो चुईगा, अब हम इसको, अगर measure करता है, linear में ज 30, तो इस step से आप lines को divide कर सकते है, measure और divide command से,